घर का मेन गेट अंदर से बंद हो जाता है कातिल घर के अंदर आ चुका था मुहपत में पागल और इश्क में खोया हुआ संदीप किसी भी हज जाकर घर की मालकिन यानि रूबिना को अपना बनाना चाहता था चाहे जिन्दा या फिर मुर्दा सनाडे से बरे बंद घर में रूबिना की तीज धरकनी साफ सुनी जा सकती थी वो भाग रही थी चिला रही थी लेकिन आचानक बालकनी पर जाकर उसकी आवाज खामोश हो गई लेकिन कोई था जो अलमारी की अंदर से रूबिना और सन्दीप की बेच हुई हर उस वारदात का गभा बना अब अब सोच रहे होंगे कि आखिरी बच्चा है तो है कौन तो आपको मैं बताओं कि रूबिना का साथ साल का बेटा है जो घर में हो रहे उस खौफनाग बंजर को अपनी नहनी आखों में कैद करता चला गया दरसल बेटे नहीं मा पर हुए सूला चाकू के वार को देखा इतना ही नहीं उसे संदीप को मा को बालकनी से नीचे फेकते हुई भी देखा अप्यला आया था घर पर ठक ठकाया अश्में दरवाजा फिर क्या हुआ जिए पहले जगड़ा हुआ था क्या उनके बीस में और फिर चाकू से मार दिया बच्चा नादान है इसलिए वो शयद आपको संदीप की सचाई समझाना सका होगा इसलिए हम आपको इस कहानी के हर एक करदार से मिलवाते हैं मद्य परदेश की बैतुर में 26 साल की रुबिना अपने पती आसिफ और 7 साल की बेटी के साथ बढ़ी सकून से रह रह रही थी लेकिन एक रोज रुबिना की जिंदीगी में अचानक पहले प्यार यानि की संदीप ने दस्तक दी शादी से पहले रुबिना का करीब 2 साल तक संदीप के साथ अफैर क्या फिर कहें रिलेशन था ये दोनों एक दूसरे को बे इंतहा मुहबबत करते थे लेकिन रुबिना की परिवार को रिष्टा रास नहीं आया और उसकी शादी बैतुल के आसिफ के साथ करा दी गई शादी की बाद अपनी पिछली जिंदिगी के कुछ होड रुबिना अपने पती आसिफ के साथ नए घर में खुश रहने की कोशिश करने लगी और धीरे धीरे ऐसा हुआ भी आसिफ और रुबिना दोनों एक साथ अजिदिगी में आगे बढ़े और उनका फिर एक बेटा भी हुआ लेकिन अपनी फैमिली के साथ हस्ती खेलती रुबिना संदीप के लिए जहर का कड़वा घूर बनी गई थी रुबिना का आसिफ के साथ बिताया हर एक पल रुबिना के पहले आशिक यानि संदीप को खंज़र की तरह चुब रहा था और इसी का बदला लेने के लिए संदीप ने दुबारा रुबिना के लाइफ में जाने का फैसला किया एक बाव फिर संदीब की एंट्री शादी शुदा रूबीना के लाइफ में हुई संदीब ने रूबीना को मनाने की भर सब कोशिश की लेकिन इस बार रूबीना अपने पती और बच्चे के साथ धोका नहीं करना चाहते थी संदीब के लगा था ट्राइ करने के बाद भी रुबिना ने उसके साथ जाने से मना कर दिया रुबिना के मना करने के बाद संदीब उस वक्त मूल लड़का कर वहां से चला गया लेकिन रुबिना और उसके परिवार से बदला लेने के लिए वो वापस लोटा सोंबर यानि 11 अप्रिल 2022 की सुबा जब रुबीना का पती काम पर गया तो संदीप ने मीन गेट का दरवाजा खरकटाया रुबीना ने संदीप को देखकर गेट तो खोला लेकिन संदीप एक बाफ फिर रुबीना से जिद करने लगा कि वो उसके साथ चले इस बात को लेकर दोनों की बीच कुछ देर के लिए कहा सुने भी हुई लेकिन फिर अचानक संदीप की आखों में खून सवार हो गया उसने चाकू से रुबीना पर 16 वार किये बिना जान बचाकर इधर उतर भाग रही थी संदीप उसे दोड़ा दोड़ा कर चाकू से कई वार कर रहा था और मौका मिलते ही उसने उसका गला रेक दिया और फिर उसे बालकानी से नीचे फेक दिया तो बिस पूरे खौफनाग मंजर पर रुबीना के 7 साल की बेटी की नजर थी और उसी ने पलिस को संदीप के जुम की सारी दास्ता सुनाई